नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि अगर आपका प्रधानमंत्री आवास योजना की लिस्ट में अगर आपका नाम आ जाता है तो आपको क्या-क्या दस्तावेज जमा करना होगा, क्या-क्या दस्तावेज आपको चाहिए, ठीक है, जो इम्पोर्टेंट है, जैसे कि फॉर्म को आपको कहाँ मिलेगा, ठीक है, इसको कहाँ पर जमा करना पड़ेगा, पटवारी के पास क्या, ठीक है, सिग्नेचर करवाना पड़ेगा, कितने रुपए का आपको स्टाम्प पेपर आपको एक लेना पड़ेगा, ठीक है, पैसा कितना आपको जमा करना पड़ेगा, फर्स्ट जो किस्त है वो कितने दिनों तक आ जाता है, अपात्र अगर आपका फॉर्म हो जाता है तो आपको क्या करना पड़ेगा, ठीक है, कहाँ पर आपको कंप्लेन करना चाहिए, इन सभी बातों को, ठीक है, छोटी सी छोटी और बड़ी से बड़ी जानकारी आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तो आप बने रहिए इस वीडियो पर। और हाँ, अभी तक ने आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से फटाफट सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए वीडियो की ओर आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों ये रहा वो फॉर्म, अगर आपका लिस्ट में नाम आ जाता है तो आपको ये वाला फॉर्म आपको लेना है, कहाँ कहाँ सिग्नेचर वगैरह करवाना है, ठीक है, उसको देखेंगे। तो दोस्तों ये रहा वो फॉर्म, आवास प्लस पंजीयन प्रपत्र, ठीक है, ये आपका अलग रहेगा आपके क्षेत्र में के हिसाब से। तो दोस्तों यहाँ पर ऐसा लिखा हुआ रहना चाहिए, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण सत्र, ठीक है, कौन से सत्र में आपका निकला हुआ है यहाँ पर उसको डालना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पर आपका ग्राम, ठीक है, ग्राम पंचायत का नाम, आवास का प्रकार, ठीक है, वारीता क्रम, ये सभी डिटेल रहेगा उसमें। उसके बाद इसमें आपका वर्ग डाल देना, ठीक है, अन्य पिछड़ा वर्ग हो या फिर अल्पसंख्यक हो, ठीक है, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, आप जिस भी कैटेगरी में आप आते हो। फिर आपका आ जाता है ये परिवार का मुखिया का नाम, ठीक है, 2011 के जनगणना के अनुसार उसको आपको यहाँ पर जो क्रमांक दिया रहता है उसको यहाँ पर डालना रहता है। हितग्राही का नाम आ जाता है, पिता या फिर पति का नाम, ठीक है, लिंग पुरुष महिला जो भी हो। उसके बाद आपका आ जाता है ये आपका आधार कार्ड नंबर, ठीक है, हितग्राही का आधार कार्ड के अनुसार अंग्रेजी में आपका नाम लिख लेना है, क्या हितग्राही विकलांग है या नहीं इसको आपको डाल लेना है। ऐसे सिंपल से है, कोई कठिन वगैरह नहीं है। मोबाइल नंबर, ठीक है, अगर स्वयं का है तो ठीक है, या फिर आपके परिवार रिश्तेदार जो भी यहाँ पर संबंध को डाल देना। उसके बाद आ जाता है आपका बैंक, ठीक है, जो एक्टिव है वही वाला बैंक आपको नंबर देना है, ठीक है, शाखा वगैरह डाल लेना है, स्पष्ट आपको लिख लेना है। उसके बाद, ठीक है, ये जो फॉर्म है ये आपका किसी भी जो प्रिंटिंग प्रेस छोटा छोटा रहता है ना गांव वगैरह में या फिर शहर में भी, ये आपका मिल जाएगा। 5 से 10 रुपये में आपका ये फॉर्म 2 पेज का ये आपका मिल जाएगा, ठीक है। इसमें आपको क्या क्या संलग्न करना है उसको आपको एक बार अच्छे से देखो, ठीक है। इसमें आपको आधार कार्ड चाहिए, ठीक है, एक आपका सहमति पत्र चाहिए आपको, ठीक है, जिसको बोलते हैं शपथ पत्र। वो मैटर मैं भी आपको दिखाऊंगा लास्ट में, तो बने रहिए कैसे टाइप से वो मैटर को आपको लिखना रहता है, ठीक है, नोटरी वगैरह कैसे आपको करवाना है उसको लास्ट में देखेंगे। उसके बाद आ जाता है आपका बैंक खाता का आपको पासबुक चाहिए, मनरेगा जॉब कार्ड आपका चाहिए, ठीक है, उसी में आपका पैसा वगैरह आता है मनरेगा में भी। उसके बाद आ जाता है राशन कार्ड की छाया प्रति, ठीक है, इतना आपको संलग्न आपको करना पड़ेगा। उसके बाद आ जाता है आपका ये सिग्नेचर, इसमें आपका सबसे पहले नंबर पर है सरपंच का हस्ताक्षर, सचिव का हस्ताक्षर, रोजगार सहायक का हस्ताक्षर, उसके बाद आ जाता है आपका हितग्राही का हस्ताक्षर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सत्यापनकर्ता अधिकारी का हस्ताक्षर, ठीक है, यहाँ पर उसका नाम, पद नाम, सील सहित ये आपका होना चाहिए। उसके बाद आ जाता है आधार हेतु सहमति पत्र, ठीक है, आधार हेतु सहमति पत्र, यहाँ पर आपका नाम, पिता या फिर पति का नाम, हितग्राही का नाम, आधार नंबर, मोबाइल नंबर, ठीक है, इतना बस आपको लिखना रहेगा। यहाँ पर फिर इसको एक बार अच्छे से पढ़ लेना ये कि आपको क्या क्या, ठीक है, जैसे कि यह पंचायत और ग्रामीण विकास विभाग द्वारा संचालित प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के लिए मेरा आधार नंबर तथा मोबाइल नंबर को पहचान, ठीक है, पहचान एवं प्रमाणन हेतु उपयोग करने के लिए स्वेच्छा से सहमति प्रदान करता हूँ या फिर करती हूँ, ठीक है, अच्छे से पढ़ लेना। उसके बाद आपका ये यहाँ पर हितग्राही का हस्ताक्षर या फिर यहाँ पर आप अंगूठे का निशान लगा सकते हो। दिनांक डालना है, नाम डालना है, पूरा पता डालना है, ठीक है। ये रहा मुख्य पेज।
उसके बाद आपको एक 10 रुपये का स्टाम्प पेपर आपको ले लेना है। ये आपको तहसील कार्यालय में जो बाहर बैठे रहते हैं ना, नोटरी अधिवक्ता जिसे हम बोलते हैं, वहाँ पर आपको चले जाना है। 10 रुपये का आपको स्टाम्प पेपर ले लेना है और कुछ इस प्रकार से बना हुआ, ठीक है, बनाया हुआ आपको फॉर्मेट में मिल जाएगा। वहाँ पर आपको 100-150 आपको लगेगा, ठीक है, वहाँ उन लोग लेते हैं शायद। तो वहाँ पर आप नोटरी वगैरह करवा लेना आपको, ठीक है। उसके बाद किसी भी कर्मचारी को, किसी भी अधिकारी को आपको पैसा वगैरह कुछ नहीं देना है आपके ग्राम पंचायत वगैरह में, ठीक है। यहाँ पर स्पष्ट लिखा रहता है, अगर आप किसी भी कर्मचारी या फिर अधिकारी को अगर आप पैसा देते हो, ठीक है, तो आपके विरुद्ध कड़ी कार्रवाई हो सकती है। तो इन सब में आपको नहीं पड़ना है और किसी को भी आपको पैसा वगैरह नहीं देना रहता है। उसके बाद आपको आ जाता है एक फ़ोटो आपको निकलवाना रहता है। जैसे कि आप जहाँ पर आप घर बना रहे हो तो वहाँ का, ठीक है, वहाँ पर आप खड़े हो जाना, वहाँ पर आपको एक, ठीक है, फ़ोटो आपको निकलवा लेना है। उसके बाद आ जाता है पटवारी के पास। पटवारी के पास आपको एक B1 निकलवाना है, ठीक है। अगर आपके नाम पर ज़मीन वगैरह है, ठीक है, जहाँ पर घर बनाना चाहते हो तो वहाँ का एक नक्शा B1, ठीक है, ये आपको लगेगा और पटवारी का वहाँ पर आपका सिग्नेचर चाहिए, ठीक है। वहाँ पर पटवारी सिग्नेचर वगैरह कर देगा, वहाँ पर कुछ पैसा वगैरह कुछ नहीं लेगा वो, ठीक है। उसके बाद आपका आ जाता है एक फ़ाइल, ठीक है, एक आपको फ़ाइल ले लेना है 10 रुपये का। उन सभी फाइल में, ठीक है, अटैच कर देना है। जैसे कि आपका ये मुख्य पृष्ठ का फॉर्म, ठीक है। उसके बाद आधार कार्ड, राशन कार्ड, जितने भी आपका डॉक्यूमेंट है एक फाइल के रूप में आपको अच्छे से अटैच कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपके आधार कार्ड का फ़ोटो कॉपी दिए हो, बैंक पासबुक का फ़ोटो कॉपी दिए हो, ठीक है, voter ID, MNREGA job card का फ़ोटो कॉपी आप दिए हो, वहाँ पर आपको नीचे में स्वप्रमाणित करके एक आपको सिग्नेचर कर लेना है, जो हितग्राही रहेगा वो कर सकता है, ठीक है। उसके बाद इस फॉर्म को अच्छे से आपको चेक कर लेना है। उसके बाद आपके ग्राम पंचायत सरपंच के पास आपको चले जाना है, वहाँ पर आपको जमा कर देना है। आप अपने सचिव के पास, जो ग्राम सचिव रहता है ना, उसके पास भी आप जमा कर सकते हो।
और ये आपका जो पहला किस्त है वो 1-2 माह के अंदर आपको ये पहला किस्त मिल जाएगा। उसके बाद आप इसे 3 माह के अंदर, ठीक है, आपको बनवाना रहता है। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा आज का वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद,
वंदे मातरम।